हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ के course BA honours sociology के बारे में। कंप्लीट डिटेल डिस्कस करने वाले हैं कि एंट्रेंस टेस्ट कौन से आपको सब्जेक्ट इसमें चूज़ करने दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ का एंट्रेंस टेस्ट देने के लिए, मेरिट लिस्ट जो है कैसे बनेगी, Eligibility Criteria में ये जो सब्जेक्ट्स मेंशन है ये सब्जेक्ट्स कहाँ से चूज़ करने हैं, कौन-कौन से कॉलेज है जो कि BA honours sociology offer करते हैं, सब हम इस वीडियो में एक एक करके जो है डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले Eligibility Criteria चेक कर लेते हैं। Eligibility Criteria जैसे कि यहाँ मेंशन है, देखिए यहाँ पे सबसे पहले लिखा हुआ है candidate must appear in CUET in the following subject combination. तो ये जो कॉम्बिनेशन दे रखा है आपको इस कॉम्बिनेशन में अपीयर होना पड़ेगा, तभी आप मेरिट लिस्ट के लिए जो है पार्टिसिपेट कर सकते हैं। सबसे पहले देखिए क्या लिखा है, any one language from list A. तो लिस्ट ए से आपको एक लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है। अब ये लिस्ट ए क्या है, लिस्ट ए में सारी की सारी लैंग्वेज मेंशन है, चाहे इंग्लिश हो, हिंदी हो, संस्कृत हो, पंजाबी हो, उर्दू हो, डोगरी हो, तमिल हो, सारी लैंग्वेज है। उसमें से आपको एक लैंग्वेज चूज़ करनी है। उसके बाद दो सब्जेक्ट्स आपको चूज़ करने हैं लिस्ट बी वन से, और एक सब्जेक्ट और आपको चूज़ करना है, या तो लिस्ट बी वन से चूज़ कर लीजिए या फिर लिस्ट बी टू से चूज़ कर लीजिए। अब बात आती है कि ये बी वन और बी टू क्या है। लिस्ट बी वन में और बी टू में दोनों में डोमेन सब्जेक्ट है जो कि आप क्लास ट्वेल्थ में पढ़ते हैं। अब टोटल तो आपको समझ आ गया कि आपको चार टेस्ट देने पड़ेंगे, लेकिन ये जो सब्जेक्ट चूज़ करने हैं ये वही सब्जेक्ट्स होंगे जो आपने क्लास ट्वेल्थ में पढ़े हैं। अब ये कहाँ लिखा है, ये भी इसी दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ के प्रोस्पेक्टस में लिखा है। सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको जो है एक एक करके जो है बता रहा हूँ ताकि आप लोगों को कोई भी दिक्कत ना आए। चलिए कॉलेजेस भी देख लेते हैं। पहले इलेवन कॉलेजेस हैं जो कि BA honours sociology offer करते हैं, ठीक है। चलिए अब हम जो है list A, B one, B two की तरफ चलते हैं ताकि आप लिस्ट भी देख पाएँ। सारी चीज़ें इसी प्रोस्पेक्टस में मेंशन है। ये देखिए, ये आ गए हम लिस्ट ए में, सारी लैंग्वेज है यहाँ पे, तो एक लैंग्वेज चूज़ करनी है आपको, लिस्ट बी वन और लिस्ट बी टू। दो सब्जेक्ट यहाँ से चूज़ करने ही करने हैं, आपके पास ऑप्शन नहीं है, एक सब्जेक्ट यहाँ से चूज़ करना है, ठीक है। चाहे बी वन से चूज़ कर लीजिए या फिर बी टू से। ध्यान रखिएगा अगर आपने बी टू से दो चूज़ कर लिए और बी वन से एक, तो आप वैसे ही एलिजिबल नहीं है, आपका फॉर्म कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो आपको अप्लाई करना बेकार होगा। अब ये बात कहाँ लिखी है कि आपको क्लास ट्वेल्थ के ही सब्जेक्ट चूज़ करने, ये देखिए ये भी यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में प्रोस्पेक्टस में पॉइंट नंबर थ्री को Candidate must appear in CUET in only those subject in which he or she has passed class 12th। तो आपको उसी सब्जेक्ट्स में अपीयर होना है जिस सब्जेक्ट्स में आपने क्लास ट्वेल्थ पास करी है। ये सारी इन्फॉर्मेशन आप इस प्रोस्पेक्टस में चेक कर सकते हैं। प्रोस्पेक्टस जो है आप ये Delhi University की साइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं, Link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और आप हमारे टेलीग्राम पेज से भी डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम पेज भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Link आपको मिल जाएगा और आप टेलीग्राम पेज को डायरेक्ट भी सर्च कर सकते हैं, DAKIYA INFO, आपको पेज जो है मिल जाएगा। ठीक है, थैंक यू।